नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, सर्दी का सीज़न है और सर्दी हो, sarso ka saag हो खाने को, क्या बात है। तो आज मैं लेकर आई हूँ सरसों के साग की रेसिपी जो कि विंटर स्पेशल है और ये रेसिपी मेरी मदर इन लॉ की है। इसे बनाना बेहद आसान है। तो आइए चलिए देखते हैं इस सरसों के साग को मैं किस तरीके से बना करके तैयार करती हूँ। दोस्तों, इसके लिए ये मैंने सरसों को साफ़ करके अच्छी तरह से दो तीन बार पानी से धो लिया है। कोशिश कीजिए दोस्तों, सरसों खरीदते समय इस तरह की स्टेम खरीदिए, तभी sarso ka saag अच्छा बन करके तैयार होता है। और सरसों वज़न में 500 ग्राम है। दोस्तों 500 ग्राम मैंने बथुआ लिया है, इसे साफ़ करके धो लिया है और देखिए इसकी डंडी एकदम कच्ची है, तो इसे मैं साग में इस्तेमाल करूँगी, साग इससे अच्छा बनता है। और दोस्तों लगभग 100 ग्राम के करीब मैंने ये मेथी के पत्ते लिए हैं, इससे साग का टेस्ट इन्हेंस हो जाता है, ये टोटली ऑप्शनल है। अब दोस्तों सरसों, बथुआ और मेथी को मैंने बारीक काट कर कुकर में डाल लिया है और स्वाद के अनुसार एक चम्मच नमक और एक गिलास पानी डाल करके इसकी लिड लगा दूँगी। एक सीटी आने तक तेज़ फ्लेम पर, उसके बाद धीमी फ्लेम पर 10 से 12 मिनट इसे पकने दूँगी। और दोस्तों ये दो मैंने खट्टे वाले टमाटर लिए हैं, साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और ये पाँच छः हरी मिर्च ली हैं। इन्हें मिक्सर जार में मैं प्यूरी बना लूँगी। दोस्तों ये मैंने लगभग एक कटोरी makki aata लिया है छान कर, इसे हम साग में इस्तेमाल करेंगे, लेकिन कितना डालेंगे ये मैं आपको आगे बताऊंगी। अब देखिए दोस्तों, कुकर की प्रेशर अपने आप निकल चुकी है और मैं दिखाती हूँ हमारा साग अच्छी तरह से बॉईल होकर के तैयार हो गया है। और जो मैंने अदरक, हरी मिर्च और टमाटर को पीस के रखा था, इस समय मैं उसमें डाल दूँगी और अच्छी तरह से मिला लूँगी। और दोस्तों जो ये makki aata मैंने छान के लिया था, उसमें से मैंने आधा आटा ले लिया है। इसे मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक घोल बना करके तैयार कर लूँगी। इसे हाथ से ही घोलूँगी, इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने मक्की के आटे का ये घोल बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे मैं जो हमने साग बॉईल करके रखा है उसमें डाल दूँगी और लगातार चलाते हुए इसे मिला लूँगी दोस्तों। और साग कितना पतला गाढ़ा रखना ये भी आपके ऊपर निर्भर करता है। तो दोस्तों देखिए, मैंने पाँच मिनट ये मक्की का बैटर, जिसे हमारे यहाँ आलन कहते हैं, डाल करके पाँच मिनट इसे लगातार चलाते हुए पका लिया है और गैस की फ्लेम मैंने एकदम धीमी कर दी है। अब इसे कुकर को मैं ढक दूंगी। इसे कम्प्लीटली हमें नहीं ढकना है, हल्का ढकना है। और इस तरह से इसे मैं पंद्रह से बीस मिनट और पकाऊंगी और बीच-बीच में इसे मैं चलाती रहूँगी ताकि हमारा साग कुकर की तल्ली में ना लगे। और देखिए दोस्तों, हमारे साग को पकते हुए कम से कम 20 से 22 मिनट हो गए हैं और ये 20 से 22 मिनट मैंने आलन डालने के बाद पकाया है। ये बिल्कुल पक करके तैयार है। और दोस्तों, ये चौथाई चम्मच मैंने हींग ली है। इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके हींग को घोल लूँगी और इस घुली हुई हींग को अब मैं बने हुए साग में डाल दूँगी और अच्छी तरह से मिला लूँगी। दोस्तों, अब मैं गैस की फ्लेम बंद कर दूँगी और लिड से अच्छी तरह से इसे कवर करके लगभग पाँच मिनट इसे इसी तरह ढका रहने दूँगी। पाँच मिनट बाद देखिए हमारा साग बन करके तैयार है। हींग की बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है। तो दोस्तों, तैयार साग को सर्विंग बोल में निकाल लीजिए। दोस्तों, हमारे यहाँ साग में तड़का नहीं लगाते हैं। यदि आपको पसंद करते हैं तो इस पर देसी घी डालिए और खाइएगा। यदि आप हेल्थ कॉन्शियस हैं या घी से परहेज़ करते हैं तो आप इसे स्किप कर दीजिए। लीजिए, हमारा गर्मा गर्म विंटर स्पेशल सरसों का स्वादिष्ट साग बनकर के तैयार है। तो दोस्तों, मक्की की रोटी बनाइएगा और सरसों के साग को खाने का आनंद उठाइएगा। दोस्तों, मक्की की रोटी को मैंने कई तरीके से आसान रेसिपीज़ बना करके अपने चैनल पर अपलोड की हैं। आप रोटी पराठे के प्लेलिस्ट में जा कर के विजिट कर सकते हैं। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.